कि रोलिंग रिजिस्टन्स हमने पिछली इ WITH में पढ़ा था तो Ctrlांपा सभविस्टंस की दो टाइपस हैं एक train की shape के है front की और पीछे की देखते हैं लेकिन front shape के है और दूसरी है कि train की speed से move कर रही है और गेज़कर जो एड़ाइमिक रिजिस्टेंस डिपेंड करती है तो train के सबसे पहले shape की थोड़ा study करता है कि train का जो front फीचर वो कैसे है जितना जादा होगा इसका एक्सपोजर एरसे उतनी जादा उसको एर इससेंश करने पड़े गी तो जैसे अभी कुछ बिल्कुल सीधी होती है और यह जो थोड़ी सी ऑंगुलर होती है उनमें एकस सामनी यसके चंब लगती है तो वह जैसे बुलेट है उसका फ्रंट फीचर देखो कि तो वह कि इस थे इनक्लाइंट से होता है जिसकी वजाए से उस पर एयर रिजिस्टेशन कंगा लगती है। जिस तरह का उनका structure होता है तो वह उसकी वजाए से अराम से वह एर रिजिस्टनस को कम से कम face करनी पड़ती है तो front feature बहुत important है कि front feature आपका कैसा है दूसरा एप rear feature जो है वह भी बहुत important है क्योंकि जैसे यह train है कर रही होती है तो इसके उपड़ से हवा जा रही होगी नीचे से भी जा रही होगी साइडों से भी हवा जा रही होगी जब गुजर जाती है तो उसके पीछे यह vertices create होता है तो आपको यह बादा चलता है कि इनका मोशन ही हुआ यह resistance create होती है फ्रेंट पे तो create होती है एर के वज़े से resistance रियर side पे भी यह ट्रेंज के जो है यह resistance create होती है यह बहुत important है कि इनको study भी करना होता है और इसके अलावा यह है कि ऐसा भी होता है कि ट्रेंज में जैसे यह gap है मसला अभी जो पीछे है जो हमने यह देखे यह एक वैगन वाली ट्रेन है लेकिन अब एक से जादा वैगन वाली ट्रेन आती है तो उसमें क्या होता है कि अगर जिस यह बीच में गैप होगा तो यहां फिर इधर भी रिजिस्टेंस जैसे क्रिट होना शुरू हो जाएगी बैक पी भी होगी बीच में भी होगी अच्छा मॉडर्न ट्रेंज में यह जगा फिल्ड होती है देखा होका मॉडर्न ट्रेंज यह हम इस वैगन से दूसरी वैगन में भी जा सकते हैं पुराई अगर आपको इटली की वह रभी भी वाली ट्रेन याद हो तो उसमें कुछ गैप है मतलब एक वैगन से दूसरे वैगन में नहीं जा सकते हो प्राना फिचर अब नियुम जो है अनमें अप एक वैगन से दूसरे वैगन जा सकते हैं क्यांत इसके एर रिजिस्टेस बीकाम हुए आती है ब्सक्रण बाइब कर इसमें यह इस में घर बैक पे नहीं है त एक से ज्यादा होगी तो इधर भी क्रेट होती है अगर यह फिल्ड ना होती है तीसरी चीज़ यह है कि आपका एंगल क्या है मतलब यह है आपकी सर्फिस और इस सर्फिस से फ्रंट फीचर का एंगल क्या बन रहा है इस एंगल की बात तो यह जो एंगल है लॉंगिटोरिय जविकल और स्वाइल मतलब यह जो सरफिस है इसके धर मियाँ इस पर भी डिपेंड करती है अभी बात की कि इसका फ्रंट फीचर यह एक तरह से फ्रंट फीचर के बारे में है कि फ्रंट फीचर कैसा है जितना जादा तो अब जो बुलेट ट्रेंज होती है जो फास्ट ट्रेंज होती है इसके इसके अलावा जो एक और चीज है वो यह है कि क्योंद आदर है इसके यहीं कि अब जो एफ यह मॉडना जाती इसके में अब जो इसके माउड़नब्रकर के दो तो front side important है, rear side important है, और front लग ये angle way important है, और नीचे से भी हवा ना उजए, ये भी important है, इन सब की वज़ाए से resistance create होती है, तो एक और जो shape तो है, बाकि इसके लावा sideों से भी resistance face होती है, क्योंकि हवा जो है, इसकी train की walls और windows पे भी लग रही होती है, तो उधर भी आपकी काफी resistance मेसूस होती है train को, और resistance का मतलब है कि energy loss, जिस speed साब जा सकते हो, इस resistance की वाइसे नहीं जा पा रहे होगी, ये resistance, इसलिए हम resistance को पढ़ता है कि हमारा loss कितना हो रहा है, तो ये हमारी lateral resistance है, जो कि sideों से लग रही है, इसके अलावा अगर जैसे पाकि resistance क्रेट होती है, या जिस तरह भी हमने पीशे वाले इसमें देखा था है, इसमें ये तो सही है, नहीं, modern train है, इसमें ठीक है, जो पुराइन train होता था, उधर भी resistance क्रेट होती है, तो और अगर उपर से कोई छट, छट से छोड़ा ventilator type का असा है, ventilation के लिए अपने छट पे ही तो कुछ रखाब है, तो वहाँ भी फिर, टरcott होता है, तो इसके वीशे एयर रिजिस्टेंस क्रेट होती है, तो यह सारी की वैयसे cleb Ming resistance आधा होती है, रोलिंग रिजिस्टेंस के मुकाबले में एरो डैनिमिक रिजिस्टेंस की जो इंपक्ट है वो जादा है तो शेप की वज़ा होगा और लेटरल साइड से भी लग रहा होगा इसके भी डिबेंड करता है कि खिड़कियां खुली हैं कोई हवा अंदर जा रही है अगर और टेकनोलोजी जा गई है तो अब क्या होता है कि ट्रेंज की पहले स्टडी की जाती है और इन में इस जिसे ही तो कार है ना तो कार में भी इस तरह से जो है हुआ का प्रेशर से देखा जाता है कि अगर यह स्पीड से मूफ कर रही होगी तो इस पर हवा किस तरीके से इं होती है और जार एरोडानमिक में हमें यह जहें में रखना है कि हम जो एर रिजिस्टेंस पढ़ता है वह एर नहीं के हवा चल रही है वह नहीं देखते हैं हम देखते हैं रिलेटिव विंड यानि ट्रेंड की स्पीड की वज़ा से जो उसको फील हो रही हो गया हुआ ज़रूरी नहीं जब आप ट्रेंड के उपर खड़े हो और स्ट्रीट से चल रहो तो अपको महसूस होगा बहुत तेस हवा चल रही है लाजमी नहीं आप उतर के खड़े हो तो आपको वह हवा महसूस हो तो वो जो हवा जो ट्रेंड के मुव्मेंट के बज़र से आई है वो बार रेलेटिव विंट को पढ़ते हैं, हम इस सिम्यलेशन के अंदर होता है, यह हवा हम क्रियेट करते हैं, और इस तरह की क्रियेट करते हैं के इस पे जब लग रही हो तो उसको वान्द ट्रेन रुकी वी होगी। जैसे गाड़ी रुकी वे हवा तेजी से चलाएंगे और उसका एफेक्ट वैसी होगा जैसे ट्रेन चल रही हो उसके बाद फिर हम डिसाइड करते हैं कि इसकी यह पावर होगी इतना पावर लॉस होगा उसके बाद उसको लॉंच करते हैं तो यह जो है विंड टनल कहलाता है कर ले लेकिन टरेन के लिए ख़ड़ा बड़ा सिस्टम होता है उस सिस्टम में पहले हम स्थाडी कर गें फिर ध्रेल क्यों को लॉंच करते हैं तो प्रक्रदैन्सेंल निकलने Toma फॉन और इसमें यह आरे जो है एरोनायमिक रिजिस्टेंस है यह रोज एर डेंसिटी है एर डेंसिटी सी लेवल पर 1.226 न्यूटन मीटर सेकिंड स्कॉरे स्टा करके होती है 1.226 और बाकि आपको जो भी लेवल है सी लेवल से उपड़ हो तो वह कम होती है गी एर डेंसिटी सबसे जादा नीचे सबसे जादा होती है सी लेवल पर और जैसे जैसे उपर जाते जाएंगे एर डेंसिटी कम होती है इसके इलावा CD जो है वो coefficient है जो के इस experiment से निकलता है जो यह जो experiment है इस experiment से हमारा CD की value निकलती है कि क्या coefficient होगा और यह experiments के थूँ डिफाइन करते है तो पहले जो starting वेगन होती है जहां driver बैट होता है वहाँ पे तक्रीबन इसकी value 1.2 से 1.4 ली आती है मुवन और जो पीछे वाले वह यह कहले और उनमें यह value 0.8 से 1 तक ली जाती है जो पीछे वेगन लगी होती है सिधात करेक्टेड तो यह experiment से निकलती CD value जब यह train launch कर रहे होता है बना के तो उसको CD value बता देते हैं कि यह value ACD एगी क्योंकि experiment कर चुके होता है उसके सर्फेस एरिया के सामने का सर्फेस एरिया क्या है frontal section का सर्फेस एरिया S कहलाता है total area होगा हो S कहला है और जिस speed से train move करेगी जारे जो maximum speed होती है उस हिसाब से हम सोचते है कि अगर maximum speed से move कर रही हो तो क्या air resistance होगी तो वह V होती है इससे हमारी aerodynamic resistance निकलती है तो काफी सारी अलग-अलग मतलब अभी हमने जो study कर लिया है aerodynamic resistance भी study कर लिए rolling resistance भी study कर लिए यह दोनों resistance ordinary resistance है उनकी काफी सारी formulations है जो अलग-अलग scientists ने अलग-अलग researchers ने अपनी दीवी है अलग-अलग locomotive के हसाब से कोई train slow चलती है या तेज चलती है या metro है या articulated है bogies two bogies वाली है उन सब के हिसाब से एक अलग formulation मनी भी है तो दो तरह के हमारे पास formulation है एक binomial formulation एक trinomial formulation है binomial में यह rolling resistance है और यह bv square यह aerodynamic resistance का पार्ट है केता है a की value आप 2.4 ले लो अगर आपका low speed train है medium में भी 2.4 लो high speed में 1.6 ले लो क्योंकि जितनी जादा speed होगी उतनी कम rolling resistance होती है और इसके लाबा scissor land ने यह तू पर तो यह अलग-अलग values हैं कोई सी यह value यूज कर सकते हो अपने अपने study के हिसाब से जो आप train यूज कर उसमें वह यह आ जाएगा और यह aerodynamic resistance है यह speed पर depend करती है इधर V है speed है वजन कितना है train का इस पर depend कर रही होती है तो यह सब चीज़ें जो है यह एक formulation है इसी तरह एक और formulation भी है उसमें जिसमें rolling resistance और एक और resistance जो है उठानी है तो आप को पादा होना चाहिए कि स्टैक की formulation आप यूज कर सकते हो कोई से भी formulation यूज कर सकते हैं तो Metro के लिए मशूर यह लिए बोरिस ओसकी की जो formulation है यह मशूर है मैं c की value 3.2 लेते हैं c given, d given, e given, velocity की value डाली जो के आपकी design speed वाली velocity होगी वो डालो और आपको rolling resistance और aerodynamic resistance यह सब resistance मिल जाएगी मतलब ordinary resistance सारी मिल लेंगी तो यह हमारी ordinary resistance थी जो के flat condition के लिए थी यानि कोई slope नहीं है strict थी मतलब कोई curve नहीं है और uniform speed से चल रहे थी जब कोई acceleration नहीं अब हम अगले topic में अब line से पहले यह देखेंगे कि अगर slope आ जाए तो उसकी वैसे क्या resistance के लिए होती है तो next video में हम slope resistance को study करेंगे